हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के समक्ष CDPO Mains में अभी जो Sociology Optional का एग्ज़ाम 9 नवंबर को सीडीपीओ BPSC के द्वारा कराया गया, उसका क्वेश्चन पेपर आप लोगों के समक्ष लाया हूं और एनालिसिस करेंगे कि किस प्रकार का क्वेश्चन इसमें पूछा गया है और आगामी सड़सठवीं BPSC Exam में जिसका ऑप्शनल सोशियोलॉजी है उसमें उन्हें क्या-क्या सतर्कता और क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए और अपने प्रिपरेशन को कैसे और अच्छा करने की आवश्यकता है, उस पर ध्यान देने वाली बात है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप सीडीपीओ का अगर एग्ज़ाम तैयारी करना चाहते हैं तो इसमें सिर्फ चार ही ऑप्शनल है। वो मैंने पिछले वीडियो जब हम एलएसडब्ल्यू का वीडियो बना रहे थे उसमें भी आपको बताया कि उसमें आपको सोशियोलॉजी को मिलेगा, एक एंथ्रोपोलॉजी मिलेगा, आपको एक एलएसडब्ल्यू मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि कोई भी ऑप्शनल BPSC के द्वारा कराया जाता है तो उसमें 300 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं, जिसमें कि आपके पास टोटल 12 क्वेश्चन होते हैं। सेक्शन क में 6 क्वेश्चन होते हैं और सेक्शन ख में 6 क्वेश्चन होते हैं। यानी कि फ्रेंड्स आपको 6 में से 3 क्वेश्चन और 6 में से 3, यानी कि टोटल आपको 6 क्वेश्चन, 12 में से 6 क्वेश्चन करने हैं और आपको इसमें 300 नंबर मिलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग शुरू करते हैं बिना किसी बात का देरी किए। तो सबसे पहले फ्रेंड्स कोई भी चीज़ होता है इंस्ट्रक्शन आपको पता होना चाहिए, जिसमें आपको सब जो सभी प्रश्न है उसके सारे अंक आपको बराबर मिलेंगे। आपको प्रत्येक खंड से 3 क्वेश्चन करने हैं, टोटल आपको 6 क्वेश्चन करने हैं फ्रेंड्स, जैसा मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। और हमेशा फ्रेंड्स कहा भी जाता है कि यथासंभव अपने शब्द में ही उत्तर देना चाहिए और आपको हिंदी और इंग्लिश में दोनों लिखा रहेगा फ्रेंड्स क्वेश्चन। आपका जो मार्क्स का जो मतलब जो शब्द अगर गलत भी होगा हिंदी में तो इंग्लिश वाला जो लैंग्वेज होगा उसी का प्राथमिकता होगा। और ये भी कहा जाता है फ्रेंड्स आप अगर खंड क स्टार्ट कर रहे हैं तो तीनों क्वेश्चन खंड क से करिए, अगर आप खंड ख स्टार्ट कर रहे हैं तो तीनों क्वेश्चन आप खंड ख से करिए। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी का आप शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे कि सेक्शन ए में हम लोग चलते हैं तो इसमें फ्रेंड्स आपको सिर्फ थ्योरिटिकल पार्ट मिलेगा, मतलब कि जो सेक्शन ए है उसमें ज़्यादातर आपको जो बुक आप पढ़िएगा, आप तैयारी करिएगा, उसी से जो बेसिक्स होते हैं, जो आप थ्योरी पढ़ते हैं, उसी का आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। वही हम खंड ख का बात करें तो वह प्रैक्टिकल थोड़ा सा देखने को मिलेगा, मतलब कि आप वो देख के भी समझ सकते हैं अच्छा इसका उत्तर ये होगा, अच्छा उत्तर उसका उत्तर वो होगा। थोड़ा सा डायनेमिक पोर्शन होता है सेक्शन बी। और जो सेक्शन ए है वो सिर्फ थोड़ा सा थ्योरेटिकल पोर्शन होता है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं अच्छे प्रकार से तैयारी करिए, आप इसमें नंबर जो होता है सोशियोलॉजी में बहुत ही ज़्यादा उठने का चांस रहता है। चलिए फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक पद्धति के आधारों की चर्चा करिए। समाज विज्ञान के शोध में वास्तुपरकता और विषयपरकता के मध्य द्वंद्व का आलोचनात्मक मूल्यांकन करिए। तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन पूछा गया है ये टॉपिक पूरा थ्योरेटिकल है। जैसे कि आप सोशियोलॉजी पढ़ना शुरू करेंगे आपको ये टॉपिक आपको देखने को मिलेगा, अगर आप पढ़े हैं तो ये आसानी से आप कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है, एमिल खुर्गिम ने तर्क दिया था कि समाज में श्रम के विभाजन का कार्य सामाजिक सुदृढ़ता को बढ़ावा देने का कार्य है। इस कथन का विस्तार कीजिए और उनके द्वारा विश्लेषित सुदृढ़ता के दो स्वरूपों के मध्य अंतर का विश्लेषण करिए। तो फ्रेंड्स, आपको भी पता होगा कि सोशियोलॉजी में एडमिल खुर्गिम का जो नाम है बहुत बड़ा नाम है। आप फ्रेंड इसका थ्योरी पढ़िएगा और उन्होंने बहुत ही अच्छा एक सिद्धांत दिया जो समाज में श्रम के विभाजन पर कार्य किया है उन्होंने। तो फ्रेंड्स, आप उनके जो सिद्धांत है आप उसको अगर पढ़े हैं तो ही आप इसको उत्तर दे सकते हैं। आप ऐसे इसमें तुक्केबाजी नहीं कर सकते हैं फ्रेंड, यही सच्चाई है। अगर कोई भी आप ऑप्शनल है, आप डायरेक्ट तुक्केबाजी पे उत्तर नहीं होगा, आपको उसका थ्योरी पढ़ना पड़ेगा। अगर आप थ्योरी पढ़े हैं उसके बारे में जानते हैं तभी आप उसका उत्तर सही उत्तर दे सकते हैं। चलिए फ्रेंड, तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा किस प्रकार क्वेश्चन का पूछा गया है। तीसरा क्वेश्चन है स्तरीकरण से आप क्या समझते हैं? स्तरीकरण के प्रकार्यवादी सिद्धांत का आलोचनात्मक मूल्यांकन करिए। तो फ्रेंड्स, अभी तक हम लोगों ने एक दो तीन क्वेश्चन देखा है। तीनों क्वेश्चन फ्रेंड थ्योरेटिकल टाइप का है। अगर आप बुक पढ़े हैं, अगर आप सिलेबस कवर किए हैं तभी आपसे बनेगा, अगर नहीं किए हैं फ्रेंड्स तो आपसे नहीं बनेगा। चलिए फ्रेंड्स, चौथा क्वेश्चन देखते हैं। चौथा क्वेश्चन है कि पूर्व औद्योगिक आर्थिक व्यवस्थाओं के सामाजिक पक्ष कौन कौन से हैं? औद्योगिकरण की प्रक्रिया में श्रम विभाजन के सामाजिक पक्षों को कैसे प्रभावित किया है? तो फ्रेंड्स, आप ये उत्तर जो आप लिखना है ये बहुत ही आप मतलब कि इसमें बहुत अच्छे प्रकार से लिख सकते हैं, क्योंकि पूर्व औद्योगिक आर्थिक व्यवस्था कहीं भी फ्रेंड्स उद्योग लगेगा वहाँ पे आपको श्रम विभाजन जरूर देखने को मिलेगा। बिना श्रम जो जो श्रम विभाजन है फ्रेंड वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है। तो फ्रेंड्स, आप इसका उत्तर भी आसानी से कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांचवा। पांचवा किस प्रकार क्वेश्चन पूछा गया है कि राजनीतिक समाजीकरण की मुख्य एजेंसियां कौन-कौन सी हैं? एक लोकतांत्रिक समाज में शक्ति साझा करने हेतु संभ्रांत वर्ग और जनसमूह के मध्य किस प्रकार का संघर्ष होता है? तो फ्रेंड्स, राजनीतिक समाजीकरण की मुख्य एजेंसियां कौन-कौन सा फ्रेंड्स उसके बारे में बताना है, और साथ ही साथ आपको बताना है कि एक लोकतांत्रिक समाज में शक्ति साझा करने के लिए जो संभ्रांत वर्ग और जनसमूह के मध्य किस प्रकार का संघर्ष हो रहा है। तो फ्रेंड्स, ये भी आप थ्योरेटिकल अभी तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए ना फ्रेंड्स, इसमें सेक्स मैंने पहले भी बताया फ्रेंड्स कि जो सेक्शन ए है खंड को, इसमें पूरा का पूरा आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन ही मिलने को मिलेगा। चलिए फ्रेंड्स, अब आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। आपको पहले भी बता दें फ्रेंड्स कि छः क्वेश्चन में से आपको सिर्फ तीन ही करना है जो आपको आ रहा है। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, भारत की शैक्षणिक व्यवस्था के विकास पर प्रकृतिवाद, आदर्शवाद और पांडित्यवाद के प्रभाव का मूल्यांकन कीजिए। क्या शिक्षा को शासकीय विचारों के सैद्धांतिक मतोपरण के मध्य के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है, आलोचनात्मक मूल्यांकन करें। तो फ्रेंड्स, भारत की शैक्षणिक व्यवस्था पर क्या करना है, प्राकृतिकवाद, आदर्शवाद और पांडित्यवाद के प्रभाव के बारे में लिखना है। तो फ्रेंड्स, मैंने बताया कि ये भी पूरा तरह से थ्योरेटिकल ही क्वेश्चन पूछा गया। अगर आप पढ़े हैं तभी आपसे बनेगा, अगर आप नहीं पढ़े हैं तो फ्रेंड्स आपसे उत्तर नहीं बनेगा। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग खंड ख से देखते हैं। अगर आप फ्रेंड्स नए स्टूडेंट हैं, अगर आप सोशियोलॉजी ले रहे हैं तो ये खंड आपको देख के बहुत ही मज़ा आएगा, क्योंकि खंड को अगर आप नहीं पढ़े तो आपको कुछ मज़ा नहीं आया होगा, सब आपको ऊपर से रॉकेट साइंस की तरह गया होगा। चलिए फ्रेंड्स, अब देखिए कितना आसान क्वेश्चन आपको ये खंड ख लगेगा, क्योंकि ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको बहुत आसानी से आता होगा। चलिए फ्रेंड्स, सातवां क्वेश्चन देखते हैं। सातवां क्वेश्चन है, बिहार में उच्च शिक्षा की संभावनाओं एवं समस्याओं की चर्चा करिए। बिहार में शैक्षणिक पिछड़ेपन के क्या कारण है? तो फ्रेंड्स, ये आपको जो प्रश्न है ये आपको इंटरव्यू में भी मिलेगा कि आप शैक्षणिक पिछड़ेपन क्यों है। अभी देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, मगध यूनिवर्सिटी हो चाहे मुंगेर यूनिवर्सिटी हो, कोई भी इतना लेट लेके चल रहा है सेशन, मतलब कि तीन साल का जो ग्रेजुएशन होता है वो चार साल, पाँच साल, छः साल में करा रहा है। तो ये क्या हो रहा है, शैक्षणिक पिछड़ापन ही है ना। तो इसमें जो उच्च शिक्षा की क्या-क्या संभावना, क्या-क्या समस्याएं हैं, आप कहीं भी फ्रेंड्स आप कॉलेज में चले जाइए तो वहाँ पे पता चलेगा कि वहाँ पे प्रोफेसर ही नहीं है। अगर वहाँ पे दस ब्रांच है, दस ब्रांच में एक दो में ही प्रोफेसर हैं और सबके प्रोफेसर नहीं है, लेकिन क्या चल रहा है, उसका रेगुलर क्लास चल रहा है। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं। आठवां क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ग्रामीण भारत में जाति वर्ग गठजोड़ के उभरते रुझानों को प्रकाशित करिए। तो फ्रेंड्स, ग्रामीण भारत में जाति वर्ग के गठजोड़, तो फ्रेंड्स अभी देख रहे हैं, और बिहार है, बिहार में फ्रेंड्स इस तरह का क्वेश्चन आपसे जाति वर्ग, क्योंकि बिहार में ज़्यादा फ्रेंड्स जाति वर्ग ही देखने को मिलता है, तो वहाँ पे आप क्या-क्या गठजोड़ देखने को मिल रहा है आपको उसके बारे में लिखना है। चलिए फ्रेंड्स, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नंबर नंबर क्वेश्चन पूछा गया, ग्रामीण नगरीय सातत्य से आप क्या समझते हैं, नगरीय क्षेत्रों का विकास भारतीय समाज को कैसे प्रभावित करेगा। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन फिर आपसे थियोरेटिकल पूछ दिया कि ग्रामीण नगरीय संताप्त से आप क्या समझते हैं, रूरल अर्बन कॉन्टिन्यूम। तो फ्रेंड्स अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड दसवां क्वेश्चन है, भू सुधार भू सुधार अधिनियमों के मुख्य घटक क्या थे, भू सुधारों के सामाजिक परिणामों का विश्लेषण करिए। तो फ्रेंड्स आप भी जानते हैं, कभी भी आप मोटेशन वोटेशन कराते होंगे तो आपको वहाँ पे जाना पड़ता है, भू सुधार अधिनियम, बिहार भू सुधार लिखते होंगे, वहीं पर आप मौजा, खाता, खसरा सब कुछ देखते होंगे। तो फ्रेंड उसी के बारे में पूछा है, क्योंकि आप सोशियोलॉजी लिए हैं ना, तो सोशियोलॉजी तो आपको पता होना चाहिए समाज में कि भू सुधार अधिनियम के मुख्य घटक क्या है और इसमें भू सुधार सामाजिक परिणामों का विश्लेषण करें। तो फ्रेंड्स अभी तक देख रहे होंगे जितना भी क्वेश्चन पूछा गया वो ज़्यादातर थ्योरेटिकल है। अगर आप थ्योरी पढ़े हैं, कोई भी ज़्यादा डायनेमिक क्वेश्चन नहीं है, अगर जो कुछ भी डायनेमिक भी है वो बहुत ही आसानी है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, युवा और संतोष से जुड़ी समस्याओं का आलोचनात्मक मूल्यांकन करिए। क्या अंतरपीढ़ी दूरी बढ़ते युवा असंतोष के लिए उत्तरदायी है। तो फ्रेंड्स आप भी देखिए युवा असंतोष क्यों, अभी तो ज़्यादातर बेरोजगारी है और जो शिक्षा है वो स्वास्थ्य है, तो ज़्यादातर जो युवा असंतोष है इसी के लिए अभी देखने को मिल रहा है। और इसका कारण क्या है आपको उसके बारे में भी लिखना है कि आखिर क्या ये जेंडर गैप है क्या, जो गैप जो है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है क्या फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स अब आखिरी क्वेश्चन देखते हैं कि बारहवां क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा गया है। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, प्रमुख धार्मिक श्रेणियों के जनसांख्यिकी पक्षों और भौगोलिक वितरण का वर्णन करिए। भारतीय समाज पर अंतरधार्मिक अंतरक्रियाओं के प्रभाव का आलोचनात्मक मूल्यांकन करिए। तो फ्रेंड जितने भी धर्म है, जैसे हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, तो उसका जनसांख्यिक पक्ष और भौगोलिक वितरण क्या क्या है, मतलब कहाँ पे किस राज्य में कौन कौन सा क्षेत्र में जहाँ हिंदू पाए, हिंदू के वर्ग के लोग रहते हैं, मुस्लिम वर्ग के लोग रहते हैं, उसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा। और भारत में जो अंतरधार्मिक अंतरक्रिया का जो प्रभाव करता है उसके बारे में भी आपको आलोचनात्मक मूल्यांकन करना है। तो फ्रेंड्स मिला जुला कर हम लोगों ने जब सोशियोलॉजी सीडीपीओ का क्वेश्चन को एनालिसिस किया तो उसमें यही पता चला कि आपके पास फ्रेंड्स कोई भी डायनेमिक टाइप का क्वेश्चन नहीं आता है, जो हमको ज्योग्राफी और पीएसआईआर ऑप्शनल सब में देखने को मिलता है। यहाँ पे प्योर आपको थ्योरेटिकल है, अगर आप थ्योरी अच्छे से पढ़े हैं तो आपको अच्छे नंबर मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अब अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you and have a nice day.